था मुझे उस पल का इंतज़ार जिस पल पे मैं अपनी ज़िंदगी जी पाऊँ। मैंने अपने आसपास मेरे अपनों के मैंने ताने सहे हैं, बस मुझे मौका नहीं मिला, मैं उस मौके का इंतज़ार कर रहा था। मैंने लाइफ में बहुत स्ट्रगल किया, लोगों ने मुझे पे हंसा, मुझे नाकारा समझा, पर उन्होंने मेरे दिल की बात नहीं समझी कि मुझे अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिलती, मैं अपने आप को साबित कर पाता, इस दुनिया को मैं दिखा पाता कि मैं कौन हूँ और मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मैं पिछले तीन सालों से इंतज़ार कर रहा हूँ एक भर्ती का, जो भर्ती नहीं आई। मैंने खूब मेहनत करी, पर अगर वो भर्ती आती, वो नोटिफिकेशन आता, वो एग्ज़ाम आती, तो मैं भी आज किसी ना किसी सरकारी नौकरी में होता और अपने सपनों को जी रहा होता। मुझे इंतज़ार है उस पल का, मुझे इंतज़ार है उस घड़ी का जब वैकेंसी आएंगी और मैं अपने आप को सिद्ध कर पाऊंगा कि मैं भी काबिल हूँ। दुनिया के ताने सुन सुन के मैं पक चुका हूँ। दोस्तों, वो पल आ गया है। 2023 आप लोगों के लिए ट्रक भर के भर्तियां लेके आया, ट्रक भर के कहूंगा तो कुछ गलत नहीं कहूंगा, बहुत ज्यादा भर्तियां आप लोगों के लिए आई हैं। ये अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, इस अपॉर्चुनिटी को आपको जाने नहीं देना है। ये डायलॉग नहीं बोलना है, अब चिड़िया चुग गई खेत तो फिर पछताए क्या हो। आपको इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना है और अपने आप को सिद्ध करना है, साबित करना है एक संकल्प के साथ। क्योंकि दोस्तों 2017, 18, 19, 20, 21, 22 इतने चार से पांच साल आपने जो ताने सुने हैं वो इसीलिए सुने हैं क्योंकि आपके पास अपॉर्चुनिटी नहीं थी। मुझे पता है आप काबिल हो, आपके अंदर वो हुनर है, आप वो काबिलियत रखते हो जिससे आप सिलेक्शन ले पाओ। पर क्या करें, हमारे पास अपॉर्चुनिटी नहीं थी, पर अब इतनी सारी अपॉर्चुनिटी आई है, इन्हें जाने नहीं देना है। आज संकल्प लेना है, इस नए साल को बेहतर बनाना है और इस साल में आपको सरकारी नौकरी लेना है और सब लोगों को गलत साबित कर देना है जो आपको ताने मारते हैं। अपने आप को आपको प्रूव करना है कि you are the rock. बस यही समय है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि इस साल आप लोग वैकेंसी लोगे, इस साल आप लोग भर्ती लोगे और इस साल बहुत बढ़िया आप लाइफ जियोगे। तो इंतजार नहीं करना है और आज से ही आपको पढ़ाई करना है। अपनी पढ़ाई को बिल्कुल शानदार तरीके से, एक रणनीति के साथ, एक प्लानिंग के साथ अगर आप पढ़ोगे तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होगा। दोस्तों कुछ लोग तो विपरीत परिस्थितियों में भी पढ़ लेते हैं, आप वही हो जो विपरीत परिस्थितियों में पढ़ रहे हो। बस अपने आप पे विश्वास रखना है, अपने आप पर बिलीव रखना है और आगे बढ़ना है और सिलेक्शन लेना है। Wish you very very happy new year and best of luck. Thank you so much.